आईपेल 2030 में इस वक्त अगर कोई एक नाम चर्चा में है तो वो है मुमा इंडियास के पेशर आकास मधवाल उन्होंने काम ही ऐसा किया है कि उनके नाम का हर जगह स्चोर है आकास ने लखनाउ सूपर जायर से खिलाफ एलिमिनेटर मुकाबले में कमाल की गेदबाजी की आकास ने साठे तीन ओवर में पांच रन देकर पांच विगट लिए वो प्ले ओफ में पांच विगट लेने वाले गेदबाज बन गए हैं हलाकि एक दोर ऐसा भी था जब आकास के क्रिकेट प्रेम के चलते पिता घरनन मधवाल ने रिड़की से अपना ट्रांसफर न्यानी ताल करा लिया था क्योंकि उन्हें डर था कहीं क्रिकेट का कीड़ा आकास का दसवी का रिजर्ट खराप न कर दे पर वक्त का पहिया ऐसा घुमा कि आज इसी क्रिकेट के कीड़े ने आई पिल में सफलता के आकास को चुआ है 29 साल के आकास मधवाल ने आई पिल के प्ले आफ के इतिहास में सबसे शांदार गेदबाजी की उन्होंने साठे तीन ओवर में पांच रन देकर पांच विकर जड़के उनकी इस गेदबाजी की बतौलत मुमाय नियस ने ऐलिमिनेटर में लखनाव सूपरेट जाइंस को एक चासी रनों से हरा दिया और अब टीम फाइनल के दहलिश पर खड़ी हुई है आकाश के पिता मिलेटरी इंजिनियर थे हलाकि कम उम्र में ही आकाश के सिर से पिता का साया उड़ गया था इसके बाद उनका पूरा ध्यान पढ़ाई की तरफ हो गया इस दोरान इंजिनिरिंग पूरी करने के बाद वो रिड़की में ही जौब भी करने लगे थे के रिप्लेस्मेंट के तौर पर उन्हें अपने टीम में सामिल किया था पर खेलने का उन्हें मौका नहीं मिला पर इस सल उनका डैब भी हुआ और मुमा इंडियन्स के लिए पिछले तीन मैच में आकास ने कमाल की गेदवाजी की है और रातो रात वेज चार बन गए हैं वै इसे आपके सोचते हैं कास मधवाल के बारे में मुझे कमें शेक्षन में अपनी रायवताना बिल्गुल मत भूलना